प्रिय मित्रों, हम दैनिक श्री रामचरितमानस की कथा अपने चैनल के माध्यम से प्रत्येक दिन सुबह में लगभग छः बजे डालते हैं। आज का जो प्रसंग है कि प्रभु श्री राम का अवधि पूरा हो गया है, लेकिन प्रभु अभी अवधपुरी में नहीं पहुँचे हैं, जिसके कारण से वहाँ के लोग दुबले पतले भगवान के विरह में और जहाँ तहाँ सोच विचार कर रहे हैं कि अवधि तो पूरा हो गया, लेकिन प्रभु श्री राम जी आए क्यों नहीं? इतने में ही सब संदु सब सुंदर शकुन होने लगे और सबके मन प्रसन्न हो गए। नगर जो है वो चारों ओर रमणीक हो गया। मानो ये सब कह रहे हैं कि प्रभु अब आने ही वाले हैं। रहा एक दिन अवधि करा अतियारत पुरलोग, जह तह सोचहि नारी नरा, कृष्ण तन राम वियोग। श्री राम जी के लौटने की अवधि का एक ही दिन बाकी रह गया। अतएव नगर के लोग बहुत अधीर हो रहे हैं। राम के वियोग में दुबले हुए स्त्री पुरुष जहां तहां सोच विचार कर रहे हैं कि क्या बात है कि श्री राम जी क्यों नहीं आए। इतने में ही सगुन हो ही सुंदर सकल, मन प्रसन्न सब केर, प्रभु आगवन जना बजनु, नगर रम्य चहु फेर। इतने में ही सब सुंदर शुभ शकुन होने लगे और सबके मन प्रसन्न हो गए। नगर भी चारों ओर से रमणीक हो गया, मानो वे सब के सब चिन्ह प्रभु के आगमन को जना रहे। कौशल्यादि मातु सब मन आनंद यश होई, आयउ प्रभु श्री अनुज जुता, कहन चाहत अब कोई। कौशल्यादि सब माताओं के मन में ऐसा आनंद हो रहा है जैसे अभी कोई कहना ही चाहता है कि सीता जी और लक्ष्मण जी सहित प्रभु श्री रामचंद्र जी आ गए।
भरत नयन भुज दक्षिणा फरकत बारही बार, जानि सगुन मन हरसयति लागे करन विचार। भरत जी की दाहिना आंख और दाहिनी भुजा बार बार फरक रही है, इसे शुभ शकुन जानकर उनके मन में अत्यंत हर्ष हुआ और वे विचार करने लगे कि रहे हुए एक दिन अवधि अधारा, जय सिया राम जय जय हनुमान, समुझत मन दुख भयउ अपारा, जय सिया राम जय जय हनुमान। कारण कवन नाथ नहीं आयऊ, जय सिया राम जय जय हनुमान। अजानि कुटिल की किधौ मोहि बिसरायऊ, जय सिया राम जय जय हनुमान। प्राणों की आधार रूप अवधि का एक ही दिन शेष रह गया। यह सोचते ही भरत जी के मन में अपार दुख हुआ। इसका क्या कारण हुआ कि नाथ नहीं आए? प्रभु ने कुटिल जानकर मुझे कहीं भूला तो नहीं दिया। अहै धन्य लक्ष्मण बरभागी, राम पदार बिंदु अनुरागी। कपटी कुटिल मोहि प्रभु चिन्हा, जय सिया राम जय जय हनुमान। अताते नाथ संग नहीं लिन्हा, जय सिया राम जय जय हनुमान। आहा हा, लक्ष्मण बड़े धन्य एवं बड़भागी हैं जो श्री रामचंद्र के चरणावृंद के प्रेमी है, अर्थात उनसे अलग नहीं हुए। मुझे तो प्रभु ने कपटी और कुटिल पहचान लिया, इसी से नाथ ने मुझे साथ नहीं लिया। जो करनी समुझे प्रभु मोरी, नहीं निसतार कलप सत कोरी। अजन अब गुण प्रभु मान न काऊ, दीन बंधु अति मृदुल सुभाऊ। बात भी ठीक ही है, क्योंकि यदि प्रभु मेरी करनी पर ध्यान दे तो सौ करोड़ यानी असंख्य कल्पों तक भी मेरा छुटकारा नहीं हो सकता। परंतु आशा इतनी ही है कि प्रभु सेवक का अवगुण कभी नहीं मानते हुए दीन बंधु हैं और अत्यंत ही कोमल स्वभाव के हैं। अब मोरे जिए भरोसा दृढ़ सोई, मिली है राम सगुन शुभ होई।
अब बीते अवधि रही जो प्राणा, जय सिया राम जय जय हनुमान। अयदम कवन जग मोहि समाना, जय सिया राम जय जय हनुमान। कहते अब मेरे हृदय में ऐसा पक्का भरोसा है कि श्री राम जी अवश्य मिलेंगे, क्योंकि मुझे शकुन बड़े शुभ हो रहे हैं, किंतु अवधि बीत जाने पर यदि मेरे प्राण रह गए तो जगत में मेरे समान नीच कौन हो। राम विरह सागर मह भरत मगन मन होत, अभी प्ररूप धरि पवन सुता आई गयउ जनु पोत। श्री राम जी के विरह समुद्र में भरत जी का मन डूब रहा था। उसी समय पवन पुत्र हनुमान जी ब्राह्मण का रूप धरकर इस प्रकार आ गए, मानो उन्हें डूबने से बचाने के लिए नाव आ गई हो। बैठी देखी कुशासन जटा मुकुट कृशगात, राम राम रघुपति जपत स्रवत नयन जल जात। हनुमान जी ने दुर्बल शरीर भरत जी को जटा जटाओं का मुकुट बनाए, राम राम रघुपति जपते और कमल के समान नेत्रों से प्रेमाश्रुओं का जल बहाते कुश के आसन पर बैठे देखा। देखत हनुमान अति हरसऊ, पुलक गात लोचन जल बरसऊ। मन मह बहुत भांति सुख मानी, जय सिया राम जय जय हनुमान। अब बोले श्रवण सुधा समबानी, जय सिया राम जय जय हनुमान। उन्हें देखते ही हनुमान जी अत्यंत हर्षित हुए। उनका शरीर पुलकित हो गया, नेत्रों से प्रेमाश्रुओं का जल बरसने लगा। मन में बहुत प्रकार से सुख मानकर वे कानों के लिए अमृत के समान वाणी बोले कि जासु बिरह सोचहूँ दिन राती, रटहूँ निरंतर गुण गण पाती। रघुकुल तिलक सुजन सुखदाता, आयउ कुशल देव मुनि त्राता। जिनके विरह में आप दिन रात सोच करते हैं, भूलते रहते हैं और जिनके गुण समूह की पंक्तियों को आप निरंतर रटते रहते हैं, वे ही रघुकुल के तिलक, सज्जनों को सुख देने वाले और देवताओं तथा मुनि के रक्षक श्री राम जी सकुशल आ गए। हरिपुरन जीती सुजस सुर गावत, सीता सहित अनुज प्रभु आवत। असुनत बचन बिसरे सब दुखा, जय सिया राम जय जय हनुमान। अत्रिषाबंत जिमि पाई पीऊका, जय सिया राम जय जय हनुमान। शत्रु को रण में जीत कर सीता जी और लक्ष्मण जी सहित प्रभु आ रहे हैं। देवता उनका सुंदर यश गा रहे हैं। ये वचन सुनते ही भरत जी सारे दुख भूल गए। जैसे प्यासा आदमी अमृत पाकर प्यास के दुख को भूल जाता है। अको तुम तात कहाँ ते आए, मोहि परम प्रिय बचन सुनाए। तब क्या हनुमान जी क्या कहते हैं कि मारुत सुत मैं कपि हनुमाना, जय सिया राम जय जय हनुमान। अनामु मोरु सुनु कृपा निधाना, जय सिया राम जय जय हनुमान। भरत जी ने पूछा कि हे तात, तुम कौन हो और कहाँ से आए हो, जो तुमने मुझको ये परम प्रिय यानी कि अत्यंत आनंद देने वाले वचन तुम मुझे सुनाए। तो हनुमान जी ने कहा कि हे कृपा निदान, सुनिए, मैं पवन का पुत्र और जाति का बानर हूँ और मेरा नाम हनुमान है। दीन बंधु रघुपति कर किंकर, असुनत भरत भेंट उठी सादर। मिलत प्रेम नहीं हृदय समाता, जय सिया राम जय जय हनुमान। नयन स्रवत जल पुलकित गाता, जय सिया राम जय जय हनुमान। मैं दीनों के बंधु श्री रघुनाथ जी का दास हूँ। यह सुनते ही भरत जी उठकर आदर पूर्वक हनुमान जी से गले लगकर मिले। मिलते समय प्रेम हृदय में नहीं समाता, नेत्रों से आनंद और प्रेम के आंसुओं का जल बहने लगा और शरीर पुलकित हो गया। कपितब दरस सकल दुख बीते, अमिले आजु मोहि राम प्रीते। बार बार बूझी कुशलाता, जय सिया राम जय जय हनुमान। अतो कहूँ देऊ काह सुनु भ्राता, जय सिया राम जय जय हनुमान। भरत जी ने कहा कि ये हनुमान, तुम्हारे दर्शन से मेरे समस्त दुख समाप्त हो गए, दुखों का अंत हो गया। तुम्हारे रूप में आज मुझे प्यारे राम जी ही मिल गए। भरत जी ने बार बार कुशल पूछी और कहा कि हे भाई सुनो, इस शुभ संवाद के बदले में तुम्हें क्या दूं? यही संदेश सरिस जग माही, करी विचार देखु कछु नाही। अनहिन तात उरिन मैं तोही, जय सिया राम जय जय हनुमान। अब प्रभु चरित सुना बहु मोही, जय सिया राम जय जय हनुमान। इस संदेश के समान इसके बदले में देने लायक पदार्थ जगत में कुछ भी नहीं है। मैंने यह विचार कर देख लिया है, इसलिए हे तात, मैं तुमसे किसी प्रकार भी उड़ीन नहीं हो सकता। अब मुझे प्रभु का चरित्र यानी कि समाचार सुनाओ। तब हनुमंत नाई पद माथा, जय सिया राम जय जय हनुमान। कहे सकल रघुपति गुण गाथा, जय सिया राम जय जय हनुमान। कहु कपि कबहु कृपाल गोसाई, जय सिया राम जय जय हनुमान। असुमिरहि मोहि दास की नाई, जय सिया राम जय जय हनुमान। तब हनुमान जी ने भरत जी के चरणों में मस्तक नवाकर श्री रघुनाथ जी की सारी गुणगाथा कही। भरत जी ने पूछा कि ये हनुमान, कहो कृपालु स्वामी श्री रामचंद्र जी कभी मुझे अपनी दास की तरह याद भी करते हैं? निज दास जो रघुवंश भूषण, कबहु मम सुमिरन करयो। सुनि भरत बचन विनीत अति कपि, पुलकितन चरण निपरयो। रघुबीर निज मुख जासु गुण गण, कहत अग जग नाथ जो काहे न होई विनीत परम पुनीत सदुगुण सिंधु सो।
रघुवंश के भूषण श्री राम जी क्या कभी अपने दास की भांति मेरा स्मरण करते रहे हैं? भरत जी के अत्यंत नम्र वचन सुनकर हनुमान जी पुलकित शरीर होकर उनके चरणों पर गिर पड़े और मन में विचारने लगे कि जो चराचर के स्वामी हैं, वे श्री रघुवीर अपने श्री मुख से जिनके गुण समूहों का वर्णन करते हैं, वे भरत जी ऐसे विनम्र, परम पवित्र और सद्गुणों के समुद्र क्यों न हो। राम प्राण प्रिय नाथ तुम, सत्य वचन ममतात, अपुनि पुनि मिलत भरत सुनी, हरसन हृदय समात। हनुमान जी ने कहा कि हे नाथ, आप श्री राम जी को प्राणों के समान प्रिय हैं। हे तात, मेरा वचन सत्य है। यह सुनकर भरत जी बार बार मिलते हैं, हृदय में हर्ष समाता नहीं है। भरत चरण सिरुनाई, तुरित गयऊ कपिराम पही, कही कुशल सब जाई, हरसि चलेउ प्रभु जान चढ़ी। फिर भरत जी के चरणों में सिर नवाकर हनुमान जी तुरंत ही श्री राम जी के पास लौट गए और जाकर उन्होंने सब कुशल कही। तब प्रभु हर्षित होकर विमान पर चढ़कर चले। तो बोलिए जय सिया राम, जय सिया राम, जय जय हनुमान, जय सिया राम, जय जय हनुमान, जय सिया राम, जय जय हनुमान, जय सिया राम, जय जय हनुमान। संकट कटे मिटे सब पीरा, जय सिया राम जय जय हनुमान, जो सुमिरै हनुमत बलवीरा। जय सिया राम जय जय हनुमान, जय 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 हनुमान गुसाई। जय सिया राम जय जय हनुमान, कृपा करऊं गुरुदेव की नाई। जय सिया राम जय जय हनुमान, दीन दयाल बिरद संभारी। जय सिया राम जय जय हनुमान, हरहु नाथ मम संकट भारी। जय सिया राम जय जय हनुमान, एक गरी या दो गरी, यादों में पुनियाद। तुलसी संगत साधु की, हरे कोटि अपराध। सियावर रामचंद्र की जय, अयोध्या राम लला की जय, वृंदावन कृष्ण चंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय, बोलो भाई सब संतन की जय, हर हर महादेव।